नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सबको बधाई देना चाहता हूं कि भारत सरकार ने अल्टीमेटली आपकी हमारी सबकी रिक्वेस्ट पर ड्यू डेट्स बढ़ाई और हम भारत सरकार के इस उपकार के प्रति कृतज्ञ हैं। आप मेरी इस बात को सही सेंस में न लेकर कटाक्ष के रूप में लीजिएगा, क्योंकि मैं ये मानता हूं सर कि अगर जनता पीड़ित है तो उसको रिलीफ देने का काम भारत सरकार का ही है और कौन उसको रिलीफ देगा। तो चलिए मैं अपनी बात को आगे बढ़ाता हूं दोस्तों। आपके साथ रिवाइज ड्यू डेट्स का एक छोटा सा डिस्कशन लेकर के आया हूं ताकि आप समझ सकें कि ड्यू डेट्स में क्या रिवीजन आया and how it can be useful to us. तो दोस्तों, what are the revise due dates? Simply speaking, ऐसे नॉर्मल टैक्स पेयर्स जो अब तक 31 दिसंबर तक रिटर्न भरने के लिए लाइबल थे सर, उनकी ड्यू डेट भारत सरकार ने अब बढ़ा करके 10 जनवरी 2021 कर दी है। यानी अगर आपकी ड्यू डेट कल 31 दिसंबर को एक्सपायर हो रही थी तो अब आप 10 जनवरी 2021 तक अपनी रिटर्न बिना किसी प्रकार की पेनल्टी भरे फाइल कर सकते हैं। हाँ, 10 जनवरी के बाद भी आप 31 मार्च तक रिटर्न भर सकते हैं सर असेसमेंट ईयर 2021 के लिए, पर उस केस में आपको फीस देनी पड़ेगी जैसा कि section 234 F of income tax में लाइबल होती है। अगर असेसी टैक्स ऑडिट के लिए लाइबल है या असेसी ऐसी पार्टनरशिप फर्म का पार्टनर है जिस पर टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल है, तो उसकी ड्यू डेट सर जो रिटर्न भरने की 31 जनवरी थी वो टाइम लिमिट बढ़ा करके सर अब 15 फरवरी 2021 कर दी गई है। इसी प्रकार से आप कंपनी या अन्य कोई असेसी हैं जिसके ऊपर ऑडिट एप्लीकेबल है तो आपकी भी due date of filing ITR sir 15 फरवरी 2021 कर दी गई है। अगर कोई ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्ट फाइल करने के लिए लाइबल है तो ऐसे असेसीज के लिए भी सर 15 फरवरी 2021 रिवाइज ड्यू डेट है। Simply speaking, non tax audit assessees के केस में सर या नॉन ऑडिटेबल असेसीज के केस में ड्यू डेट 10 जनवरी तक बढ़ाई गई है और बाकी के असेसीज के लिए ड्यू डेट दोस्तों 15 फरवरी 2021 तक बढ़ा दी गई है। यहां पर दोस्तों revise tax audit and other report dates, simply speaking पहले टैक्स ऑडिट की या अदर रिपोर्ट जो हम इनकम टैक्स के पर्पजेज से as a chartered accountant file करते हैं, 31 दिसंबर 2020 लास्ट डेट थी, उसको बढ़ा करके सर अब 15 जनवरी 2021 यानी 15 जनवरी 2021 तक tax audit report chartered accountant की ओर से जिन भी केसेस में टैक्स ऑडिट एप्लीकेबल है असेसी को टैक्स ऑडिट रिपोर्ट अपलोड करा लेनी है। Revise date of vivad se vishwas scheme sir, पहले विवाद से विश्वास में बिना किसी प्रकार का एडिशनल पेमेंट किए आपका एप्लीकेशन का डेट था सर 31 दिसंबर 2021 और 25% के एक्स्ट्रा पेमेंट के साथ में सर आपकी लास्ट डेट थी 31 मार्च। ये जो 31 दिसंबर की डेट थी सर, इस 31 दिसंबर की डेट को सर अब बढ़ा करके 31 जनवरी 2021 कर दिया गया है। ये निश्चित रूप से एक वेलकम रिलीफ रहेगी।
Self assessment tax with no interest पर सर आपके ध्यान में ये बात लाना चाहूंगा कि पहले जो सेल्फ असेसमेंट टैक्स एक लाख रुपए तक की लायबिलिटी थी, वहां पर आपको 234 ए सेक्शन की लायबिलिटी या 234 बी सेक्शन की लायबिलिटी नहीं थी। अगर आप ड्यू डेट ऑफ रिटर्न भरने तक, यानी जो रिवाइज ड्यू डेट्स थी वहां तक अपनी टैक्स लायबिलिटी पे कर देते हैं, रिटर्न भर देते हैं, तो वही व्यवस्था, क्योंकि ड्यू डेट्स बदल करके अब 10 जनवरी 2021 और 15 फरवरी 2021 हो गई है दोस्तों, तो अगर आपका सेल्फ असेसमेंट टैक्स एक लाख रुपए तक का है तो भारत सरकार आपसे कोई इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेगी। इसी छोटे से डिस्कशन के साथ मैं सर अपनी वीडियो आज यहीं पर समाप्त करता हूं। मुझे उम्मीद थी कि भारत सरकार निश्चित रूप से जनता जनार्दन की परेशानी को समझते हुए थोड़ा उदार हृदय के साथ ड्यू डेट को बढ़ाती, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है सर। अब हमें यह सुनिश्चित करना है कि नॉन टैक्स ऑडिट असेसीज के केस में, नॉन ऑडिटेबल कंसर्न के केसेस में हम 15 जनवरी 2021 तक अपनी रिटर्न टाइमली फाइल करें, ताकि किसी प्रकार की पेनल्टी या मैं रिवाइज टर्म में बोलूं तो फीस हमारे को पे नहीं करनी पड़े। तो मेरी बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ दोस्तों यहीं समाप्त करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।